दोस्तों छः साल हो चुके हैं मेरी school life को कंप्लीट हुए को, या फिर कहूँ कि मैंने जब JNV में अपनी प्लस टू कंप्लीट की थी, jawahar navodaya vidyalaya। जिनको पता है उनके लिए अच्छा, जिनको नहीं पता तो मैं बता देता हूँ, ये एक हमारा School हॉस्टल हम में रहा था मैं सात साल के लिए। तो वो मेरी ज़िंदगी के बहुत ही अच्छे पल थे, क्योंकि उन दिनों उन ज़िंदगी के फेज़ में मैंने बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ वहाँ से अनुशासन आया। तो पिछले जब भी मैं जीवन को देखता हूँ, इंट्रोस्पेक्ट करता हूँ, पिछले हमेशा गुजरे छः सालों के बारे बारे में सोचता हूँ और मुझे बहुत खुशी महसूस होती है। खुशी क्यों महसूस होती है कि मैं रुका नहीं दोस्तों। प्लस टू वो कक्षा थी जब मेरे भीतर वो आग जीवन को लेकर कि मुझे कुछ जानना है, भीतर एक प्यास थी कुछ जानने की, भीतर एक प्यास थी कुछ पाने की, पता नहीं क्या पाने की, बट भीतर एक उमंग थी कि मुझे ऊपर उठना है। वो ऊपर उठना हमेशा वो प्यास थी, वो चेतना की थी। चेतना की हमेशा प्यास रहती है। यहाँ पर जीवन में, संसार में जो भी चीज़ है वो अपने आप को ग्रो करना चाहती है। फिर जो जो पीछे आप ये पेड़ पौधे देख रहे हो ना, ये बीज होते हैं, बीज अपने आप को ग्रो करना चाहते हैं। ऐसी दोस्तों हर चीज़, कभी आप आपने गौर किया हो तो आ, दीवारों में से पीपल के पौधे निकल आते हैं। कई बार जहाँ पर सीमेंट होता है वहाँ से भी कई बार पौधे निकल आते हैं। तो यहाँ से आप सीख सकते हो कि यहाँ पे जो भी संसार में चीज़ है वो अपने आप को ग्रो करना चाहती है, इसमें प्राण है ना। तो ऐसी हमारे भीतर चेतना है, वो भी अपने आप को ऊपर उठ, उठाना चाहती है। और जीवन में दुख आता है, दुख के बाद जो हमें जो बुरा लगता है ना, वो बुरा हमें यही कहना चाहता है कि ऊपर उठो। जीवन में दुख है इसका मतलब है कि चेतना का भी विकास नहीं हुआ है। तो छः सालों में गुजरे छः सालों में बहुत अच्छा लगता है मुझे कि मैंने अपने आप को बनाया, मैं रुका नहीं। प्लस टू होते ही मैं बहुत दौड़ा, मैंने बहुत घूमा फिरा, मैंने बहुत भीतर उस प्यास को समझने के लिए इधर उधर गया, मैं चलता रहा दोस्तों, मैं कंफर्ट जोन में नहीं रहा। मेरे भीतर हमेशा एक दौड़, एक खुद को जानने की इच्छा रही। तो छः साल भले ही एक चीज़ मैंने देखी है ज़िंदगी में, हमेशा गुजर जाने के बाद वक्त हमें लगता है कि यार पता नहीं कैसे गुजर गया। यही ज़िंदगी है दोस्तों, बड़ी मिस्टीरियस है। तो वक्त गुजरता रहता है और गुजरने के बाद हमें लगता है कि कैसे गुजर गया। छः साल हो चुके हैं ना, छः साल पहले का अलग जीवन था, तब अलग चेतना थी, जीवन को परसीव करने की परसेप्शन जीवन के प्रति अलग था। बट अब मुझे अच्छा लगता है कि मैंने जीवन को हमेशा ग्रो कर रहा हूँ। हर साल मुझे बहुत कुछ देकर जाता है, हर साल मैं अपने आप को यहाँ से लेकर जहाँ चला जाता हूँ। तो और ऐसा नहीं है कि ग्रो किया, अब भी ग्रो कर रहा हूँ मैं, और मुझे पता भी बहुत लंबी यात्रा है ये, चेतना की यात्रा है। तो बट अच्छा लगता है पीछे मुड़कर जब हम देखते हैं। तो अब भी मैं आने वाली वीडियोज़ में मैं क्या करने वाला हूँ, मैं ना मेरा देखो मैंने मुझे हमेशा अच्छा लगता है कि मैंने चेतना का विकास किया और मैं अपने जीवन को समझूँगा, अपने ही मन को समझूँगा, इससे आप लोगों को हेल्प मिलेगी। तो मैं अपने ही ना गुजरे हुए वक्त और जीवन के बारे में जो मुझे समझ आएगा, जो मैं अपने बारे में बता सकता हूँ, जो मैं अपने जीवन के बारे में बता सकता हूँ, वो बताने का प्रयास करूँगा, है ना। तो इससे सबसे अच्छा तो ये होगा कि मेरे को बहुत हेल्प मिलेगी खुद के बारे में और जानने में, और आप मित्र भी है ना, जैसे कि कैसे मैंने अपनी चेतना का विकास किया, कैसे मेरे भीतर अध्यात्म का जन्म हुआ, कैसे ब्रह्मचर्य का जन्म हुआ, कैसे मैंने चीज़ों को समझा, कैसे मैंने मन को समझा, उसको आपको भी समझने में हेल्प मिलेगी। ठीक है दोस्तों, तो ये हम सीरीज शुरू करेंगे, इसमें हम बहुत सारी बातें करेंगे और सबसे ज़्यादा उन लोगों को फ़ायदा होगा जो घूमना फिरना चाहते हैं। जो घूमना फिरना चाहते हैं उनको फ़ायदा ये होगा कि उनको पता चल गया कि मैं कम से कम बहुत बहुत आश्रमों में रह चुका हूँ, बहुत जगह घूमा हूँ, फ्री में कैसे <laughs> हम चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं, कैसे घूम सकते हैं, कैसे बाहर रह सकते हैं, वो सब चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी। कैसे मैंने अपने जीवन को मैनेज किया, कैसे मैंने चीज़ों को मैनेज किया। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं फिर जल्द ही और बहुत सारी बातें करेंगे जीवन को लेकर, फिलोसफी को लेकर, साइकोलॉजी को लेकर, मन को लेकर, अध्यात्म को लेकर, सेक्सुअल एनर्जी को लेकर, मेडिटेशन को लेकर, ध्यान को लेकर, प्राणायाम को लेकर, ट्रैवलिंग को लेकर, हमारे शरीर को कैसे हम फिट रखें, इन चीज़ों के बारे में मैंने बहुत चीज़ें मैंने सीखी है ना। मैंने आयुर्वेद के बारे में जाना पिछले इतने सालों में, मैंने ह्यूमन साइकोलॉजी के बारे में जाना, फिलोसफी के बारे में जाना, मैंने मैंने हमारे भीतर जो आत्मा परमात्मा की बातें होती हैं वो पहले मेरे को बड़ी थ्योरेटिकल लगती थी कि थ्योरेटिकल कहूँ तो फिर एक क्वेश्चन मार्क करता था कि क्या है ये चीज़ें जो गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हो जाता है, जो नानक को ज्ञान प्राप्त हो जाता है, तो क्या है वो ज्ञान, साधु संतों को मिला मैं, तो इन सबसे आपको भी हेल्प होने वाली है और इन सब के बारे में हम बात करेंगे। तो चलते चलिए दोस्तों, सच में जीवन अच्छा लगता है, बस पकना होता है जीवन में हमें, जीवन का अनुभव हमें बहुत कुछ सिखाते हैं, बट बात यह है कि हम सीखने को तैयार हैं या नहीं। मिलते हैं जल्दी, प्रणाम।